हेलो दोस्तों आपका अपने चैनल होम्यों टेक्वित यस्पीवाई में आपका स्वागत है आज हम लोग एक्सरसाइज 1.3 डिसकस करने वाले हैं जिसके ऑल्रेटी मैंने 1-4 कुस्चन नंबर डिसकस किया हुआ है आज हम लोग कुस्चन 5 टू इंड तक जाने की कोशिस करें राइट और उससे भी पहले हमने एक्सरसाइज 1.1, 1.2 और पार्ट 1 का एक्सरसाइज 1 और एक्सरसाइज 2 ऑल्रेडी कम्प्लीट किये हुए हैं तो अगर आपने वो सब वीडियो नहीं देखा है तो देख लिजेगा और आगे बढ़ते रहिएगा तो question number 5 discuss करते हैं क्या दिया हुआ है कि एक ट्रेपेजियम है PQRS PQRS जिसमें PQ side parallel है SR के और AS equal to 5AQ दिया है और AR equal to 5AQ प्रूव क्या करना है SR equal to 5PQ तो देखेंगे जो PQSR यह जो पॉइंट है तो अगर मैं इस triangle को देखूँ कौम से यह PQ और S वाले यह एक triangle होगा है मालो triangle 1 और दूसरा triangle मैं देखूँ R, S और Q को ठीक है यह दूसरा triangle होगा है मेरा जब मैं यह दोनों triangle को देखता हूँ तो मैं अगर angle निकालू इसका angle Q और इसी line में अगर मैं angle S को भी देखूँ एंगल Q को और angle S को देखूँ तो दोनों एक ही line में अप वोजी direction के एंगल है या तो alternate angle है बोल सकते हैं कि एंगल Q और angle S alternate angle है तो यहां से क्या लिख देंगे कि angle P Q Q है न तो देखो Q बीच में आएगा और इधार से कौन इस तो S आपका बीच में आएगा तो इसको लिख देंगे के ट्रेंगे जो एंगल P Q S है कंग्रेंट है किसके RS Q के ठीक है देंट इसके बार जुद यह हम लोगों ने क्या देख लिए alternate triangle अब दूसरा triangle देखते हैं जो की एक दूसरे क्या पोजिट है कौन सा तो देखो P Q और A को P Q और A देखो और इधर से RS और A देखो इसको triangle 1 माल लो इसको triangle 2 माल लो तो जो एंगल A में देखें इधर से देखोंगे तो यह यह एंगल बन रहा है और इधर से यह तो इसको बोल सकते कि यह वर्टिकली अपोजिट एंगल है तो तो यहां से देखेंगे तो एंगल P Q P Q A P Q A ट्रेंगल में और एंगल ट्रेंगल R S A में जब हम देखेंगे तो क्या देख रहे हैं कि जो एंगल A है वो वर्टिकली अपोजिट है तो क्या लिखेंगे पी-ए-क्यू एंगल पी-ए-क्यू है कंग्रेंट टू इसके आर ए एस के तो देखो ए बीच में आना चाहिए आ रहा है तो यहां पर कौन से यह है यह क्या है वर्टिकली अपोजिट एंगल है वर्टिकली अपोजिट एंगल से और यह वाला क्या था अल्टर्नेट एंगल था एंगल की और एंगल एस अल्टर्नेट एंगल थे था ना तो अगर यहां से हमको देखने के बाद क्या समझ में आया कि जो कि यह दोनों प्राइंगल पी क्यू और ए और आर एस और एंगल तेस्ट से हमें पता चला कि यह दोनों प्राइंगल क्या है शिमिलार है को अगर सिमिलार है तो इनका रेशियो प्रोपोर्शनल क्या होगा सेम होगा इक्वल होगा क्या बोल सकते हैं कि एपी एपी अपॉन ए आ इक्वल होगा किसके एक्यू अपॉन एएस के कि एक्यू अपॉन एस के होगा तो यह लुएट ऐसाटान के बराबार मुगा टीक्यू अपॉन इसाल को नहीं होगा होगा इसके concept similarity के concept से यह आ गया अब हमें given क्या है कि as equal to given है 5aq given क्या है as equal to 5aq तो यहां पुट कर दो aq by ar equal to aq by as कि जागा क्या लिखत होगे 5aq equal to pq upon sr aq से q होजागा cancel हो तो इसको अम लोग लिख सकते हैं कि नहीं pq upon sr equal to 1 by 5 equal to aq by ar भी लिखनों चलो एक बार ओं तो तो sr equal to prove करना है sr equal to 5 pq बोल सकते की नहीं बोल सकते हैं क्योंकि यह तीनों तो similar है ना तीनों का ratio जो है equal है तो यहां से हम लोग sr equal to 5 pq बोल सकते ही नहीं बोल सकते हैं और अगर बोल सकते हैं तो screenshot ले लो कि समझना एक बार और अच्छे समझा देते हैं क्या करना है सबसे पहले यह एक पहला triangle इसको देखना यह वाले को दूसरा यह वाले triangle को देखना है इस पे अल्टरने टैंगल मिल जाएगा एंगल q और एंगल s देन उसके बाद दोनों का कॉमन वर्टिकली एंगल कौन सा ए ठीक है वर्टिकली एंगल है तो वह दोनों को जब आप मिला देंगे यह वहां से हमारा एंगल एंगल टेस्ट के तुरू यह समझ में आ जाएगा कि यह दोनों triangle क्या है सिमिलर है और जब सिमिलर है तो सिमिलर का कॉंसेप्ट लगाते ना उसके रेशियो का जो प्रपोर्शन होगा वो इक्वर होगा फिर वहां से आपको जो गिवें वैल्यू है उसको पूट कर A B C D और A B parallel है B C के और diagonal A C diagonal A C और BD intersect कर रहा point O पे हमें दिख रहा है A B equal to 20 दिया D C equal to 6 दिया O B equal to 15 दिया और O D हमें बताना है बता देंगे लेकिन लेकिन क्या है अपने को कि A B जो है parallel है side A B parallel है कि side DC के side DC के right तो हम लोगों ने क्या देखा था कि जो एंगल यह वाला पहले अल्टरनेट देखे थे अल्टरनेट देखे थे तो क्मसह आपका एंगल C D B angle CD B किसके congrade होगा angle A B B के angle A B D के और यह दोनों कैसे एंगल है मेरे दोस्त घ्रडिकली नई वर्टिकली आइंगल है यह कैसे है अल्टर नेत अंगल है यह हो गया है मेरा एकपेशन वन मान लो इत को यह लिख ले ना कि ट्रेंगल C D B में और ट्रेंगल A B D में ठीक है यह इसके बाद हमने ज़ब अपोजिट या अल्टामेट अंगल देख लिया तो अब मुझे ये दोनों ट्रेंगल को देखो ये ट्रेंगल 1 C O D और A O B को ट्रेंगल C O D ट्रेंगल C O D और ट्रेंगल ट्रेंगल A O B को देखो तो क्या हो जागा यहां से कि जो ये अंगल O है दोनों के लिए कॉमन है और वर्टिकली अपोजिट भी है तो अंगल C O D किसके अंग्रेंट हो जाएका A O एंगल A O B के योगे एक्वेशन 2 और कैसा अंगल है यह वर्टिकली अपोजिट अंगल है यह एंगल एंगल टेस्ट से यह यह दोनों ट्रेंगल सिमिलर हैं यह बोल सकते कि दी बोल सकते कि ट्रेंगल C O D सिमिलर है ट्रेंगल A O B के बोल सकते है कि ट्रेंगल जो आपका C O D है वो शिमिलर है ट्रेंगल A O B के तो अब हम तो इसके जो रेसियो होगा corresponding sites की रेशियो होंगे वो क्या होंगे इक्वल होंगे तो हम इसको बहु सकते कि OC by OA OC by OA इक्वल होगा OD by OB के स्वारी OD by OB के और CD by BA के CD by BA के तो अपने को find out क्या करना है मेरे दोस्त अपने को find out करना है OD OD को ले लो और देखो इसमें से कौन सी वैल्लू गिवेन है AB की वैल्लू गिवेन है तो यह वाली गिवेन है और CD की वैल्लू गिवेन है तो हम यह दोनों को equal कर लेते हैं क्या लिख लेते हैं OD by OB OD by OB equal to AB sorry CD by AB AB तो OD हमें find out करना है मेरे दोस्त और OB दिया हुआ है 15 CD दिया हुआ है 6 और AB दिया हुआ है 20 तो यहां से OD कित्ता हो जाएगा OD OD निए 6 into 15 by 20 5 से कट कर तो 5 3 जा 5 4 जा 2 से कट कर तो 2 4 जा OD की वैल्लू कित्ते आगे 9 by 2 यहां तो इसको आम लोग बोल सकते हैं 4.5 तो OD की वैल्लू कित्ते आगे मेरे दोस्त 4.5 आप इसका screenshot ले लो question no.7 देखेंगे दोस्त क्या दिया है कि एक parallelogram है जिसका नाम है ABCD ठीक है और जो point E है वो VC line में एक point पे cut कर रही है जो की कहां से निकली है इस D point से निकली है और AB line को extend करने पर point T पर intersect कर रही है तो हमें proof क्या करना है कि D into B equal to C into T तो दोस्तो अगर हम लोग parallelogram को देखें तो parallelogram में sides क्या होती है दोनों मतलब अगर हम parallelogram देखें यह सेन parallelogram को देखें तो यह जो side AB है वो side CD के parallel होगा तो segment हम लिखेंगे segment AB parallel to segment CD और अगर आप इस line को देखो A T line को यही line extend होके AB line extend होके इधार आई है तो अगर यह line CD यहाँ पर अगर इंड ना होता तो AT के भी parallel होता segment CD तो हम लिखेंगे कि segment AT parallel to segment CD बोल सकते हैं तो और यह वाले जो यह वाली line TD TD क्या है Transversal line line TD क्या है Transversal line तो यहाँ तक तो हम लिख देंगे कि यह AB parallel है किसके CD के और और जो यह AT है वह भी parallel हो जाएगा CD के और यह जो DT लंबी line दिख रही है वो क्या है Transversal line तो यहां तक का तो काम हो गया हमारा अब देखो जो अब यह ट्रेंगल को देखते हैं ATD को ATD को तो यहां से देखो अगर यह angle T है angle T अगर ATD में angle T और यह वाला एक ट्रेंगल हो गया है दूसरा ट्रेंगल इसको बोल सकते हैं तो यहां से क्या हो रहेगा angle C D E C D या E को इसी को अगे बढ़ा दे तो C D T भी बोल सकते हैं तो यह जो एंगल है और यह जो एंगल है सेम लाइन पर बन रहा है तो क्या होंगे अपोजिट अंगल है यह अल्टरनेट अंगल है कौन सा अंगल T और अंगल D मेरा अल्टरनेट अंगल है फिर तो यह दोनों जो ट्रेंगल है कैसे कहलाएंगे कंग्रेंट कहलाएंगे इसके बाद हम देखें B T और E को B T और E को और इधर से देखेंगे तो C D और E को अब यह मेरा एक ट्रेंगल है ठीक है और यह ट्रेंगल है एक इसके बी टी और E और इधर से C D और E तो यह तो उन्हों भी क्या कहलाएंगे कंग्रेंट कहलाएंगे ठीक है तो अब हमारा तीसरा यह वाली लाइन भी हो जाएगी ट्रेंगल बी इटी यह वाला बी इटी एंड ट्रेंगल सी इडी में जब देखेंगे तो एंगल बी टी इए बी टी इए और सी डी इडी कैसे एंगल होंगे यह तो क्या है अब हम देखेंगे कि यह जो बी इए और टी यह वाला एंगल और सी इडी में यह एंगल देखो यह दो लों क्या हो जाएंगे वर्टिकली अपोजित अंगल कहलाएंगे B, E, T और C, E, D क्या कहलाएंगे वर्टिकली अपोजित अंगल कहलाएंगे यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि जो B, E, T है वो similar है किसके C, E, D के बोल सकते हैं अंगल अंगल तैस्ट के दुरा तो अगर हम यह बोल सकते हैं तो यहां से यह भी चीस्ट तो क्लियर हुजाएगी कि जो B E upon EC है वो क्या बोला मैंने कि B E upon EC किसके बरावर जाएगा B E इधर का पोर्शन है तो ये E T upon D E के क्या बोला मैंने कि ये जो B E upon EC है वह किसके बरावर जाएगा एटी अपार इसी इड के कैसे सिमलारिटी से करस्पॉंडिंग सिम्लार साइट्स क्या होता है का रेशियो क्या होता है इक्वाल होता है तो यहां से क्या आजाएगा B E into D E equal to EC into E t EC into E t और यहीं हमको क्या करना था प्रूफ करना था प्रूफ करना था तो तो इस पर देखो simple सा समझेो पहले क्या किये कि हमने यह अल्टर्णेट अंगल निकाल लिया अंगल T और अंगल D क्या है अल्टर्णेट अंगल है और इसमें triangle कौन सा बन रहा तो यह पूरा को ले लेना CDT को ठीक है फिर उसके बाद यह अल्टर्णेट अंगल निकाल लिये तो आप यहां से क्या निकाल लोगे वर्टिकली अपोजिट अंगल निकाल लेने के बाद क्या हो जाएगा एंगल एंगल टेस्ट से आप सिमिलारिटी बता सकते हो और सिमिलार सक्षिन देखेंगे क्या दिया है कि इंदा फिगर सेग्मेंट AC और सेग्मेंट BD इंटर्शेक्ट कर रहा हैं पॉइंट P पे देन AP बाई C P इक सी पी इक्वल टू बीपिवाई डी पिदिया है तो गरूब रूब या करना है A, B, P similar है, C, D, P के, right, तो देखो, solution, क्या हो जाएगा, कि given क्या है हमको, given, triangle, कौन सा, A, P, B, triangle, A, P, B, and triangle, C, P, D, triangle, C, P, D, triangle, A, P, B, और triangle, C, P, D में, given क्या है, कि A, P, by, C, P, equal to, क्या given है, B, P, by, B, P, by, D, P, यह देखो, A, P, by, C, P, equal to, B, P, by, D, P, तो यह, यहां से हमको यह दिख रहा है क्या, अगर यह ऐसा ratio, same है, corresponding side का ratio, same है, तो vertically opposite angle, vertically, जो angle है, vertical opposite angle, वो क्या है, कि concept से यह चित clear हो जाएगी, कि नहीं होगी, कि angle जो P है, यहाँ पर vertically opposite angle है, तो angle, A, P, B, congruent होगा, किसके, C, P, D, के, काउन सा, vertically opposite angle, vertically opposite angle, तो यहाँ से हम लोग पोल सकते की, बोल सकते की, triangle जो, A, P, A, B, P, A, B, P, similar है, triangle, C, D, P, के, कि कौन से test of similarity से, side angle, side similarity test से, कि यह हमारा कैसे proof हो गया, कि जो side है, और angle है, और side है, क्या है, वो, इसके through हमारा यह proof हो गया, कि जो, A, B, P है, वो है similar है, कि इसके triangle, C, D, P, के, clear है, screen shot ले लो, last question देखेंगे, क्या दिया है, कि in the figure, triangle, A, B, C, point D on side, B, C, यह point D, जो, भैट ली, side, B, C, पे है, such that, जो angle B, A, C है, जो angle A है, और angle D है, वो क्या है, इक्वल है, तो proof क्या करना, C A square equal to C B into C D, right, तो, क्या देखेंगे, कि जो triangle है, हमारा, वो क्यों क्यों सा है, देखो, अगर मैं सबसे बड़े triangle की बात कर दो, तो B, A, C, और, अगर मैं दूसरे, इस triangle को हटा दो, तो देखो, यह triangle बाच रहा है, A, D, C, तो, इन triangle, B, A, C, and A, D, C, इन triangle, B, A, C, and triangle, A, D, C, बड़ा वाला triangle, फिर इसके बाद ये वाला triangle, ठीक है, देन, given क्या है हमको, कि angle B, A, C, concurrent है, angle A, D, C के, यहांको given है, यहांने लिख दिया, अब देखो, यहां से, कि जो, अब, जो हमारा, यह angle, यह angle, देखो, अलग-अलग है, दोनों triangle के लिए, जो common angle है, वो कौन सा है, तो देखो, इसमें, B, A, C, में, यह C, एंगल आ रहा है, और इधर, A, D, C, में भी, यह C आ रहा है, तो दोनों पा common angle कौन सा है, angle C, दोनों का common angle है, तो A, C, B, angle A, C, B, are congruent to angle D, C, A, यह इस इतलिया है, कि angle C, मेरा क्या है, common angle है, तो angle A, C, B, congruent to angle D, C, A, तो यहां से क्या है जब यह दोनों चीज़ें हो गई तो यहां से हम बोल सकते हैं कि एंगर जो B, A, C सिमिलर है किसके A, D, C के B, A, C B, A, C सिमिलर हो जागा किसके A, D, C के तो हमें पता है कि जो corresponding sides होती है वो जो उसका ratio होता है वो क्या होता है? प्रोपोर्शन में इक्वल होता है तो corresponding sides of similar triangles are in proportion तो देखो तो जब बड़ा वाले triangle को लेंगे तो C A by C B देखो इधर जब हम इसको लेंगे यह अभी पहले इसको ले रहा है ठीक है जैसे जीस आप से लिखा है तो C A by C D इक्वल टू C B C B by C A तो C A by C D इक्वल टू C B by C A तो C A into C A क्या हो जाएगा? C A square हो जाएगा और यह दोनों का cross multiply हो जाएगा C B into C D तो आसा करते हैं दोस्त कि आपको वीडियो मजा आया हो अगर मजा आया हो तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब के तो सब्सक्राइब कर ले थैंक यू फॉर वाचिं इस वीडियो